हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 6th की worksheet No 37, जो कि 18 november 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों Mathematics. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है Estimation. ठीक है, यानी कि किसी भी नंबर, देखो Estimation का मतलब होता है Rounding off हम कह सकते हैं। ठीक है, इसमें करते क्या है, कोई भी नंबर्स की नियर बाय वैल्यूज़ को लेते हैं, ज़ीरोज़ को लेते हैं। Rounding off means changing the most insignificant value to its nearest zero figure. This makes the number more readable and easy for estimation. जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। हमें नंबर दे रखा है 1344 और कह रखा है इसको हमें Round off करना है टू नियरेस्ट टेंस। अब टेंस के लिए करना है तो इसका मतलब हमें अगर फर्स्ट वाली प्लेस को, टेंस के लिए हम सिर्फ फर्स्ट वाले डिजिट को देखेंगे, अगर ये नंबर 5 से लेस है तब तो हम इसको ज़ीरो कर देंगे, और अगर ये 5 से ज़्यादा है, ठीक है, 5 से बड़ा नंबर है जैसे कि 6, 7, 8, 9, तब हम क्या करेंगे, यहाँ पे 1 ऐड करेंगे और इसको फिर भी ज़ीरो करेंगे। ठीक है, तो इसका मतलब इसको अगर हमें Round off करना है तो फिलहाल ये नंबर आ जाएगा 1340। ठीक है, लेकिन अगर ये नंबर ऐसा होता 1346, तब इसको हम Round off करते, तब ये क्या हो जाता, यहाँ पे 1 ऐड हो जाता, यानी कि 1350। ठीक है, यानी अगर ज़ीरो वन से लेकर 5 तक नंबर है तब तो ये कन्वर्ट हो जाएगा ज़ीरो में, लेकिन अगर इससे बड़ा नंबर है यानी 6, 7, 8 या 9 नंबर है तब हम क्या करेंगे, ये 10 में कन्वर्ट हो जाएगा। और फर्स्ट प्लेस पे हम 10 तो लिख नहीं सकते हैं, जैसे कि नंबर है, नंबर हमने लिया 237, ठीक है, और हमें Round off करना है इसको नियरेस्ट 10 में। अब हम देख रहे हैं लास्ट वाला नंबर है 7, तो 7 को कन्वर्ट करके हमें 10 लिखना है, पर यहाँ पे तो एक ही नंबर आ सकता है, 10 तो आ नहीं सकता, तो इस 1 को हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं, तो फिर इस तरीके से नंबर आ जाएगा 240। और अगर यही होता 234 तब हम क्या करते, इसको 230 में कन्वर्ट कर देते। ठीक है, अब इसके बेसिस पे हमें कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं जिनको सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर 1 है, यहाँ पे जो हमें नंबर्स दिए हैं वो कौन-कौन से हैं, 6 7 8 9 2, 67,892, इसको हमें नियरेस्ट 10 में कन्वर्ट करना है। ठीक है, मतलब Round off करना है टेंस में। तो यहाँ पे जो नंबर है 6 7 8 9 2, लास्ट वाला नंबर 2 है तो इसको हम ज़ीरो करेंगे और यहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं करेंगे, तो नंबर आ जाएगा 6 7 8 9 0।
नेक्स्ट नंबर है two four five seven eight. देखो ये एट यानी फाइव से बड़ा नंबर है। बड़े नंबर के लिए हम क्या करेंगे, इसमें वन ऐड करेंगे और इसको ज़ीरो करेंगे, तो नंबर आ जाएगा two four five eight zero. ठीक है, तो फर्स्ट एंड सेकंड कंप्लीट हो गए जिसको हमें टेंस में कन्वर्ट करना था। नेक्स्ट है हमें Round off करना है हंड्रेड्स में। ठीक है, इसका मतलब अभी ये जो क्वेश्चन है वो है seven six five two one. अब हमें लास्ट के दो डिजिट्स लेने हैं। अगर ये लास्ट के दो डिजिट्स फिफ्टी से लेस है तब तो ये नंबर ऐसे का ऐसे ही रहेगा और ये दोनों ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे हम देख रहे हैं फिफ्टी से लेस है, इसका मतलब ये नंबर आ जाएगा seven six five double zero. ठीक है, एंड नेक्स्ट वाला जो नंबर है eight seven eight four seven, ये दोनों नंबर देखो, ये अगेन फिफ्टी से लेस है तो ये आ जाएगा eight seven eight double zero. ठीक है, लेकिन अगर ये नंबर बाई चांस ऐसा होता eight seven eight five three, अब देखो ये फिफ्टी से ग्रेटर नंबर हो जाता तो अब ये एट सेवन यहाँ पे हम वन ऐड कर देते नाइन डबल ज़ीरो, ये नंबर आ जाता। ठीक है, तो इस चीज़ का ख्याल रखना। हंड्रेड्स दोनों हो गए। अब हम Round off करेंगे थाउजेंड्स में। नंबर है eighty six thousand five hundred and seventy two. Thousands में अगर हमें Round off करना है तो हमें इन तीनों डिजिट्स को देखना होगा। अगर ये तीनों डिजिट्स फाइव हंड्रेड से लेस हैं तब तो ये नंबर ऐसे ही रहेंगे और यहाँ ज़ीरोज़ आ जाएंगे। और अगर ये तीनों डिजिट्स फाइव हंड्रेड से ग्रेटर हैं तो हम इसमें वन ऐड करेंगे। अब यहाँ पे देखो फाइव हंड्रेड से ग्रेटर है यानी आंसर आ जाएगा eight seven triple zero. Again यहाँ पे देखेंगे नंबर क्या है eight five eight four seven. Last की तीन डिजिट्स को देखो, ये क्या है, ये फाइव हंड्रेड से ज़्यादा है, इसका मतलब यहाँ पे हम वन ऐड करेंगे और आ जाएगा एटी सिक्स थाउजेंड। ठीक है, तो इस तरीके से हमें Round off करना होता है नंबर्स का, पर ये ध्यान रखना होता है कि हमें टेंस में करना है, हंड्रेड्स में करना है या फिर थाउजेंड्स में करना है। टेंस में करने के लिए हम सिर्फ फर्स्ट डिजिट लेंगे, हंड्रेड्स में करने के लिए हमें दोनों डिजिट्स देखनी होंगी एंड थाउजेंड्स में करने के लिए हमें तीन डिजिट्स देखनी होंगी। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी मैथ्स की वर्कशीट एंड I hope आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आई होगी। इन केस कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें। अपने जो भी व्यू पॉइंट्स हैं आप कमेंट सेक्शन में जाके बताएं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। Thank you.